होली से पहले योगी सरकार ने मंगलवार को राज्य कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। सरकार ने महंगाई भत्ता चार फीसदी बढ़ा दिया है। इस वृद्धि के साथ कुल महंगाई भत्ता पचास फीसदी हो जाएगा। मुख्यमंत्री की स्वीकृति के बाद वित्त विभाग ने महंगाई भत्ता बढ़ोतरी का आदेश जारी कर दिया। बढ़ा हुआ महंगाई भत्ता मार्च के वेतन के साथ दिया जाएगा। इसका लाभ राज्य कर्मचारियों और पेंशन पाने वालों को 1 जनवरी 2024 से मिलेगा। इस वृद्धि से सरकार के खजाने पर करीब 350 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। सरकार के इस फैसले का लाभ करीब 18 लाख कर्मचारियों को मिलेगा। इसमें 12 लाख राज्य कर्मचारी और करीब 6 लाख शिक्षक शामिल हैं। इसके अलावा 12 लाख पेंशनरों की महंगाई राहत भी 4 प्रतिशत बढ़ी हुई मिलेगी। हालांकि पेंशनरों को बढ़े हुए महंगाई भत्ते देने का आदेश अभी जारी नहीं हुआ है। इसे भी जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। इससे पहले केंद्रीय कर्मचारियों के लिए 7 मार्च को एक साथ कई सारी खुशखबरी आई थी। कैबिनेट ने होली के पहले हुई बैठक में केंद्रीय कर्मचारियों को महंगाई भत्ते में चार फीसदी इजाफे का ऐलान किया है। इसके साथ ही उनके हाउस रेंट अलाउंस में भी तीन फीसदी इजाफे का ऐलान किया गया है। अब एक्स कैटेगरी में कर्मचारियों को 27 फीसदी से बढ़कर अधिकतम 30 फीसदी एचआरए मिलेगा। एचआरए में इस बढ़ोतरी की वजह से सरकार पर 9000 करोड़ रुपए का भार पड़ेगा। त्रिपुरा सरकार ने भी राज्य सरकार के कर्मचारियों को बड़ी सौगात दी है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री माणिक साहा ने 12 मार्च को ऐलान किया कि राज्य सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को पाँच फीसदी अतिरिक्त महंगाई भत्ता दिया जाएगा। साहा ने विधानसभा में यह ऐलान करते हुए कहा कि इस फैसले से राज्य के एक लाख छह हजार नौ सौ बत्तीस कर्मचारियों और बयासी हजार पेंशन भोगियों को लाभ होगा।